भाग्यशाली विचारवान गुरुमुखों, अपने सन्मुख विराजमान Shri परमहंस महान विभूतियों के सुंदर पावन दर्शन दीदार करते हुए एक बार मिलकर बोलना जयकारा। गुरुमुखों, महापुरुष अपने जीवों के कल्याण हेतु ही इस धराधाम पर अवतरण लेते हैं। वे अपने जीवों की प्रतिक्षण और हर एक कदम पर उनकी रक्षा करते हैं। इसके कई प्रमाण ग्रंथों में भी लिखे हुए हैं और आप सबने पढ़े और सुने भी होंगे कि कैसे सदगुरु अपने सच्चे भक्त की हर मुसीबत में उसकी सहायता करते हैं। इसमें से एक हमारे परम आराध्य सदगुरुदाता दीनदयाल जी Shri Pancham Padshahi Guru Maharaj ji के समय की एक बहुत ही प्रामाणिक और मनमोहक लीला है कि एक गुरुमुख प्रेमी जो कानपुर के रहने वाले हैं, जिसकी एक बहुत ही बड़ी नामचीन बिस्किट फैक्ट्री है, उस प्रेमी का हमारे सदगुरु के Shri चरणों में बहुत ही अटूट विश्वास एवं प्रेम है। वो प्रेमी जब भी फैक्ट्री जाते तो इसके पहले सदगुरु द्वारा दिए हुए नियमों की पालना अवश्य करते और साथ में सुबह का आश्रम जाकर Shri गुरु महाराज जी के चरणों में मत्था टेकना भी रोज का नियम था उनका। इन सब नियमों की पालना करने की वजह से उनकी सुरती पूरा दिन काम करने के बावजूद भी Shri गुरु महाराज जी के Shri चरणों में लगी हुई रहती थी। एक बार उनके शहर में कुछ बहुत ही उच्च पदस्थ अफसरों की मीटिंग थी और मीटिंग के दौरान जलपान और नाश्ते का प्रोग्राम रखा था। तो उस प्रोग्राम के हिसाब से तय हुआ था कि उसमें क्या क्या रखना है। तो उसमें नाश्ते के साथ साथ छोटे छोटे केक्स और बिस्किट का रखना भी तय हुआ। अब अफसरों ने प्रोग्राम अनुसार उस प्रसिद्ध बिस्किट कंपनी को ऑर्डर दिया था और जिस दिन ये मीटिंग थी उस मीटिंग के होने के बाद सभी अफसरों को नाश्ता वितरण किया गया।
इसमें शहर के बड़े बड़े अफसरों ने, जिसमें IAS officer और भी बड़े अधिकारियों ने शिरकत की थी। अब जब मीटिंग समाप्त हुई तो सबको नाश्ता बांटा गया। तो उसमें से एक अफसर ने जब केक खाने के लिए जैसे ही उसके ऊपर लगा हुआ कागज़ का टुकड़ा हटाया तो उसके अचरज की सीमा न रही। उसने देखा कि केक के ऊपरी सतह पर सौपेरी, जिसके 100 पैर होते हैं, ये एक जीव है, वो केक में चिपकी हुई थी। वो अफसर ये देखकर डर सा गया और मन में सोचने लगा कि अच्छा हुआ कि ये मैंने खाया नहीं। और वहाँ उपस्थित सभी अफसरों को उसने ये दिखाया और सबने देखा कि ये केक तो विषैला हो गया है और बिस्किट कंपनी की लापरवाही को लेकर तरह तरह की चर्चाएं करने लगे। तो उनमें से सबसे बड़े अफसर ने अपने कर्मचारी को निर्देश दिया कि तुरंत के तुरंत इस बिस्किट फैक्ट्री के मालिक को फ़ोन लगाकर यहाँ बुलवाओ। फिर कर्मचारी ने आदेश के अनुसार उनको फ़ोन लगाकर बुलावा भेजा। तब उस बिस्किट के मालिक ने अपनी फैक्ट्री के मैनेजर को फ़ोन लगाया कि आप तुरंत अफसरों के पास जाएं और मैं थोड़ी देर में वहाँ पहुँचता हूँ। वो प्रेमी अपने मैनेजर को भेजकर खुद जाने के पहले अपने शहर की कुटिया गया और Shri गुरु महाराज जी के चरणों में दंडवत प्रणाम किया। मत्था टेक कर वहाँ Shri मंदिर में अरदास और नाम का सिमरन करने लगा। गुरुमुखों, उस प्रेमी को यह बात अच्छी तरह पता थी कि ये बहुत बड़ा गंभीर मसला है और ऊपर से सरकारी अफसरों का मसला। अब इसको Shri गुरु महाराज जी के अलावा दूसरा रास्ता दिख ही नहीं रहा था। देखेगा भी कैसे, वो तो था ही अपने गुरु महाराज जी का प्रेमी। अब सब उनको ही करना था। Shri मंदिर में वो सिमरन पर बैठ गया और इधर उनका मैनेजर जब उस कार्यालय पहुंचा जहां ये मीटिंग हो रही थी, वहां उपस्थित सभी अफसरों की डांट फटकार का उसको सामना करना पड़ा कि ये क्या है, इस तरह से आप लोग फैक्ट्री चलाते हैं, इतनी घोर लापरवाही, ये तो हद ही हो गई। बेचारा मैनेजर जब केक को देखा तो वो भी डर सा गया। फिर थोड़ी देर बाद मैनेजर उस केक को हाथ में ले लिया तो वहाँ सामने अफसर की मेज पर रखी हुई पेपर पिन को उठाया और उस पेपर पिन से केक को जहाँ ये जीव चिपका हुआ था उसके आजू बाजू खुरेदने लगा। अब खुरेदते खुरेदते उसको ऊपर की तरफ खींच लिया तो देखता है ये तो सूतली है। अब तुरंत उस सूतली को केक से अलग करके उस अफसर को दिखाता है कि साहब ये देखिए, ये केक जिसमें आटे और मैदे का मिश्रण होता है तो उसकी बोरी की ये सूतली है और कुछ भी नहीं है। तो वहाँ उपस्थित सभी अफसरों ने उस सूतली को देखा और जिसने भी देखा हक्का बक्का रह गया और उसको अपनी आंखों पर बिल्कुल भी भरोसा नहीं आया, क्योंकि इन्हीं आंखों से कुछ देर पहले उन्होंने 100 पेरी जीव को देखा। एक दो अफसर देखते तो लगता था कि भ्रम है, परंतु वहाँ 50 से 60 अफसर मौजूद थे और सभी ने बारी बारी उस केक पर अपनी नज़र दौड़ाई थी। उन अफसरों में एक सरदार जी, जो कि वो भी बड़े अफसर थे, उन्होंने उस बिस्किट के फैक्ट्री के मैनेजर को पूछा कि आपके मालिक कहाँ हैं? तो मैनेजर ने कहा कि साहब, हमारे मालिक तो आश्रम गए हुए हैं Shri गुरु महाराज जी का मत्था टेकने, बस आते ही होंगे। तो वो अफसर सरदार जी मैनेजर को पूछते हैं कि आपके सेठ कौन से गुरु को मानते हैं? तो मैनेजर ने बताया कि हमारे सेठ और मैं खुद भी Shri Anandpur वाले गुरु महाराज जी को मानते हैं।
तो सरदार जी ने अपने अफसरों को बताया कि हमारे गुरु ग्रंथ साहब में भी ऐसे कई प्रमाण हैं कि गुरु को मानने वाले, जिनको हम गुरुमुख कहते हैं, गुरु ने अपने सच्चे भक्त को हर मुसीबत, हर कष्ट से बचाया है और उनकी हर पल रक्षा की है। तो वास्तव में इनके जो Shri गुरु महाराज जी है Anandpur वाले, जो इनके सेठ जिनकी ये प्रार्थना करने गए हैं, जिनको ये अरदास करने गए हैं, वो गुरु ने इनको बचाया है। जबकि हम सब ने देखा कि वो एक जीव थी सौपेरी, और हमको ये अब सूतली दिखाई दे रही है। ये सब इनके गुरु का करिश्मा है। गुरुमुखों, फिर उन अफसरों ने उस मैनेजर को थोड़े बहुत सरकारी निर्देश देकर जाने को कहा और उन अफसरों को परेशानी की माफ़ी मांगकर वो मैनेजर खुशी खुशी वहाँ से रवाना हुआ। ये हमारे Shri गुरु महाराज जी की लीला है कि कैसे अपने सच्चे भक्त की रक्षा करते हैं। हर एक मुसीबत में, छोटी छोटी बातों में भी वे हमारी हर पल रक्षा करते हैं और हमको समय समय पर भक्ति की राह भी दिखाते हैं।